C G H S AYUSHMAN empanelled hospital हैं, दूसरा P M J Y hospitals और तीसरा सी ए पी एफ हॉस्पिटल्स। तो सबसे पहले बात करेंगे C G H S AYUSHMAN empanelled hospital की। तो ये वो हॉस्पिटल्स हैं जो पहले सी जी एच एस में थे, अभी भी सी जी एच एस में ही है, लेकिन इनको कन्वर्ट किया गया है, इनको इम्पैनल किया गया है AYUSHMAN C A P F में, यानी कि पैरामिलिट्री फोर्सेस को जो सी ए पी एफ को जो कार्ड्स मिले हैं AYUSHMAN कार्ड, उसको AYUSHMAN C A P F card बोला जाता है। ये कुछ हॉस्पिटल्स हैं, ये सारे हॉस्पिटल्स नहीं हैं, ये कुछ हॉस्पिटल्स हैं जिनकी लिस्ट सर्कुलेट सभी यूनिट्स में लिस्ट सर्कुलेट हो रखी है। तो ये कुछ हॉस्पिटल्स हैं जिनका जिनको उसमें कन्वर्ट किया गया है AYUSHMAN C A P F में, यहाँ पर उनकी बात हो रही है। तो C G H S AYUSHMAN hospitals में ट्रीटमेंट कैसे लें, उसके लिए क्या है, कैसे है और क्या-क्या रिक्वायरमेंट है और क्या-क्या ट्रीटमेंट आपको मिलेगा, इसमें बताया जाएगा। सबसे पहले तो C G H S AYUSHMAN hospitals में जब आप जाते हैं तो आपको वहाँ पर ओ पी डी और I P D दोनों ही प्रकार की सुविधा वहाँ पर आपको मिलेगी। कोई भी बेनिफिशरी सी ए पी एफ का, जितने भी सेवन फोर्सेज हैं पैरामिलिट्री फोर्सेज, कोई भी अपने नज़दीकी अगर कोई लिस्ट में आप पहले चेक कर लें, कोई सी जी एच एस हॉस्पिटल्स है तो वहाँ पर जाकर आपको ओ पी डी और I P D दोनों ही सुविधाएं मिलेंगी। लेकिन उसके लिए एक शर्त है कि अगर आपको वहाँ पर कैशलेस ट्रीटमेंट लेना है तो आपको रेफरल लेकर जाना पड़ेगा। कैशलेस ट्रीटमेंट के लिए रेफ़र ज़रूरी है C G H S AYUSHMAN empanelled hospital में। इसके बाद बात करते हैं P M J Y hospitals, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के हॉस्पिटल्स। ये वो हॉस्पिटल्स हैं जिनको प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च की थी स्कीम AYUSHMAN भारत के नाम से, जो सभी ग्रामीण क्षेत्रों में हर स्टेट में लागू है, जहां पर जो बी पी एल कार्ड धारक हैं या जो भी उसके अंतर्गत आते हैं, ये उनके लिए उनको कार्ड मिले थे जिसकी लिमिट पाँच लाख थी और उसमें मैक्सिमम ऑल ओवर इंडिया के मैक्सिमम हॉस्पिटल्स उसके पैनल में आते हैं। ये वही हॉस्पिटल्स हैं और इनको जो है रोल हमारी जो C A P F AYUSHMAN C A P F के कार्ड को भी इसमें लागू किया गया है। तो ये वही P M J Y hospitals हैं। इसमें जो आप देखेंगे कि AYUSHMAN जो सी जी एच एस हॉस्पिटल्स है उनमें ओ पी डी और I P D दोनों सुविधाएं हैं, लेकिन इसमें केवल I P D सुविधा है, कैशलेस। I P D इसमें कैशलेस मिलेगा लेकिन रेफरल आपको भी मिलेगा। आप इसमें ओ पी डी में भी जा सकते हैं लेकिन ओ पी डी में आपको इसमें कैशलेस नहीं मिलेगा। ये आप देख लें, जब भी आप किसी हॉस्पिटल्स में जाते हैं तो आप लिस्ट में चेक करें कि ये C G H S empanelled hospital है या P M J Y empanelled hospital है। सी जी एच एस में जाते हैं तो आपको O P D I P D cashless मिलेगा विद रेफरल, और अगर आप P M J Y hospitals में जाते हैं तो यहाँ केवल आपको I P D ही मिलेगा कैशलेस रेफरल पे। अगर आप इसमें ओ पी डी जाते हैं तो वहाँ पर आपको पेमेंट करके ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा। अभी कुछ क्वेश्चंस क्वेश्चंस हैं जो फील्ड से हमारे पास आते रहते हैं और जो हम चीज़ें पूरे दिन में फेस करते हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं आप लोगों को ड्यूरिंग ट्रीटमेंट या ड्यूरिंग रजिस्ट्रेशन, तो उनके बारे में चर्चा करेंगे।
सबसे पहला क्वेश्चन है if someone paying cash then referral letter required or not. यदि आप किसी हॉस्पिटल्स में जाते हैं और आप कैश पैसा दे रहे हैं उसको, आप अपना इलाज कैश में करा रहे हैं, तो उसके लिए क्या आपको रेफरल की ज़रूरत है या नहीं है? तो यहाँ मैं आपको बता दूँ, यदि आप किसी हॉस्पिटल में जा रहे हैं और आप पैसा खर्च कर रहे हैं और उस खर्च करने के बाद, पहली बात तो आपके ट्रीटमेंट की, अगर आप उसको पैसे दे रहे हैं तो उसमें रेफरल का कोई रोल नहीं है। रेफरल केवल है आपके कैशलेस ट्रीटमेंट के लिए। ये बात ध्यान से समझिएगा, रेफरल मीन्स आपका कैशलेस ट्रीटमेंट, रेफरल नहीं है पैसा दें आप इलाज कराएँ और आप उसको क्लेम कर सकते हैं। तो रेफरल नहीं है तो कोई ज़रूरी नहीं, जब आप क्लेम करने जाते हैं तो उसमें ज़रूरी नहीं कि आपके पास रेफरल है या नहीं है। जब आपने पैसा खर्च किया इट मीन्स आपको रेफरल की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। दूसरा है which medical treatments bill we can claim at Ayushman T M S portal. ऐसे कौन-कौन से मेडिकल के बिल हैं, कौन-कौन से ट्रीटमेंट के बिल्स हैं जिनको हम आयुष्मान के पोर्टल पर क्लेम कर सकते हैं। तो इसमें मैं बता दूं कि हर तरह का bill, every type of bill, किसी भी तरह का, चाहे वो आपका इम्पैनल हॉस्पिटल का हो, चाहे गवर्नमेंट हॉस्पिटल का हो, सी जी एच एस हॉस्पिटल्स का हो, इट मीन्स जहाँ पर आपकी जेब से पैसा खर्च हुआ है वो पैसा आपको एन एच ए द्वारा प्रोवाइड कराया जाएगा, चाहे वो किसी भी हॉस्पिटल्स का हो। लेकिन उसमें एक चीज़ का ध्यान रखें, यदि आपका आप अगर आप आईपीडी क्लेम कर रहे हैं, आईपीडी मीन्स अगर आप किसी हॉस्पिटल्स में भर्ती हुए हैं, आपने भर्ती होकर इलाज कराया है, तो उस कंडीशन में अगर आप रिम्बर्स लेना चाहते हैं तो आपको इमरजेंसी सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड है, रिक्वायरमेंट है इमरजेंसी सर्टिफिकेट की। अदरवाइज ओपीडी के लिए कोई भी सर्टिफिकेट या कोई भी रेफरल किसी भी चीज़ की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अगला क्वेश्चन आता है, if patient is admitted in hospital in emergency, referral letter is required or otherwise or for cashless facility. यदि कोई मरीज, अगर आप ही हैं या आपके कोई बेनिफिशियरी, आपके घर वाले कोई अगर जाता है इमरजेंसी ग्राउंड पे, तो इमरजेंसी के लिए कोई भी रेफरल की ज़रूरत नहीं होती है। रेफरल मीन्स होता है कि आप, कि आप किसी डॉक्टर के पास जा रहे हैं विजिट करने, ये प्लान्ड विजिट है, आपने उसको प्लान किया है कि मुझे जाना है और मुझे डॉक्टर को दिखाना है। इमरजेंसी में कोई प्लान्ड विजिट होती नहीं है, तो उसके लिए कोई रेफरल की रिक्वायरमेंट नहीं है। Next question is where from the referral letter is required to be obtain. तो जब आप जाते हैं रेफरल लेके, जब आप प्लान विजिट करते हैं, आप रेफरल लेके जाते हैं, तो आपको रेफरल कहाँ कहाँ से मिल सकता है? आपको किसी भी CAPF के हॉस्पिटल्स आपके नज़दीक में, आप मान लीजिए आप सी I S F के हैं लेकिन आपके नज़दीक में कोई सी I S F की यूनिट नहीं है, तो आप अदर पैरामिलिट्री फोर्सेज के कोई भी हॉस्पिटल जो आपके नज़दीक में है, आप वहाँ पर विजिट करके और वहाँ से रेफरल लेटर ले सकते हैं। इसके अलावा आपके आसपास के जो भी प्राइमरी हेल्थ सेंटर हैं आप वहाँ से ले सकते हैं। किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल से आप रेफरल ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत लोगों की क्वेरीज आती हैं कि सी जी एच एस की जो डिस्पेंसरी है वो भी गवर्नमेंट है, तो उनका रेफरल आयुष्मान में मान्य है या नहीं है। तो यहाँ मैं बता दूं कि सी जी एच एस की जो डिस्पेंसरी है उनका रेफरल आयुष्मान में मान्य नहीं है। ये आपके अगर दिमाग कोई आपको लगता है कि वो भी एक सरकारी एक संस्था है, तो उसके ऊपर एक यूनिक कोड होता है जिसकी वजह से वो आयुष्मान CAPF में उसको मान्य नहीं किया गया है।
और एक दूसरी एक नया मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ऐसे लोग जिनके पास AYUSHMAN कार्ड है या नहीं है, दोनों ही कंडीशन में AYUSHMAN CPF कार्ड है भी या नहीं है, लेकिन उनके पास सीजीएचएस कार्ड है और वो सीजीएचएस कार्ड की फैसिलिटी लेना चाहते हैं, तो आप उसके थ्रू भी जा सकते हैं। वो पे, पेमेंट बेस होती है, आप अपने सीजीएचएस कार्ड के थ्रू किसी भी सीजीएचएस नियरेस्ट किसी भी जो आपके नज़दीक में है, आप वहाँ पर जाके ट्रीटमेंट ले सकते हैं। और सेम प्रोसीजर में जितना आप जो आपने ट्रीटमेंट लिया सीजीएचएस रेट का, आप सेम उसको अपने एनएचए के टीएमएस के पोर्टल पर उसको क्लेम कर सकते हैं, आपको पूरा पैसा मिल जाएगा। यहाँ पर हमने कुछ स्पेसिमेन दिए हुए हैं कि रेफरल लेटर को किस तरीके का होना चाहिए, डॉक्टर्स जो हमारे हैं उनको क्या-क्या चीज़ें मेंशन करनी चाहिए, ओपीडी, आईपीडी है और वैलिडिटी क्या है, वो सारी चीज़ें इसमें मेंशन है, आप देख सकते हैं। ये अनदर एग्जांपल ऑफ रेफरल। हाँ, अब ये सबसे बाद में मैं करूँ रेफरल लेटर रिक्वायर्ड डिटेल्स के रेफरल लेटर जब हम लेके जाते हैं, बहुत जगह होता है कि हम रेफरल लेटर तो लेके चले जाते हैं, लेकिन क्या होता है वहाँ पर जब हम जाते हैं तो वो मना कर देते हैं कि यार रेफरल लेटर में ये नहीं है, वो नहीं है, आपने ये नहीं सही कराया। तो वो सारी चीज़ें हैं, आप उसको बार बार चक्कर काटने, हॉस्पिटल चक्कर काटने की बजाय हम देख लें कि हमारा रेफरल लेटर क्या सही है या नहीं है। ये हमारी सबसे प्राइमरी ये ड्यूटी है। सबसे पहला तो जो भी रेफरल लेटर है उस पर आपके हॉस्पिटल का नाम अच्छी तरह मेंशन होना चाहिए, हॉस्पिटल के लेटर हेड पर वो आपका रेफरल होना चाहिए। दूसरा, आपकी जो बीमारी है वो बीमारी उसमें विस्तार से हो कि ये इस बीमारी से पीड़ित है और इनको ये ये प्रॉब्लम, वो सारी सारी चीज़ें उसमें मेंशन होनी चाहिए। तीसरा ये सबसे मेन पॉइंट है कि जो रेफरल अथॉरिटी है, मीन्स आप जहाँ से रेफरल करा रहे हैं, जो भी डॉक्टर्स हैं, चाहे वो पीएचसी के हैं, चाहे वो यूनिट हॉस्पिटल हैं, किसी के भी हैं, वो जो डॉक्टर्स हैं उनका जो रेफरल है उनमें क्या-क्या होना चाहिए। सबसे पहले तो refer to AYUSHMAN empanelled hospitals ये होना चाहिए, या refer to higher hospital for further treatment, और refer to particular department in hospitals for, जिस तरीके से आप अगर मान लीजिए आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप किस डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं, वो चीज़ें अगर उसमें मेंशन होती हैं तो उसमें ट्रीटमेंट।